मद्यप्रदेश के ववा सदन जहान मद्यप्रदेश के जनता के भाग्य और भविश्ची के फैसला हो थे ववा सदन मा कोरोना वाइरस के संकट के बादल ठाये हैं वहिं से जुड़ी एक बेहत बड़ी खबर लेकिया हैं विंद्शेत्र के ये पहिल बगेली नीज चैनल मा हम कनिस्तिवारी अपना पंचेन का सबेजनेर का प्रडाम करी थे कारिवाही सुलू के दिन गई ही संसदी कारिव्युहाग का सत्र करलाई के जो है फाइल संसदी कारिव मंत्री के पास भेजी गई ही सत्र कब होई कितने दिन का होई अबे न होई या आगे होई या तै करेखातिर फाइल भेजी गई है यह में कहाँ गा है कि आगामी सत्र मा नए चुने गए भी दहकन का सपद्धिवाई जी और अध्यक्ष उपाध्यक्ष के चुनाओकर बावेक है सत्र और आखरी तारीक के संबंध मा अंतिम फैसल जो है मुख्रमंत्री शिवराज सिंग चौहान लेई और सूत्रन के मुदाबिक 21 से 24 दिसंबर तक चार दिवसी सत्र जो है बुलाबा जायसकत है कोरोना की स्थित का देखत की जो है संसद का जो है सीथकालिन सत्र इस्तगित का इदीनगा है मद्ध प्रदेश जो है विधान सभा के आगामी सत्र का लई की यह संसे है काही की कोरोना की कारण पिछला सत्र एक दिन है के रहा एहीं से पहले एक सत्र का कोरोना के वजह से निरस्त तैदीन गरा अब जो है रामेश्वर सर्मा प्रोटेम स्पीकर है रूसव से लंबे समय तक के प्रोटेम स्पीकर के पदमा रहे वाले नेता ही जबकि जग्दीश देवडा मंत्री बने के बाद जो है प्रोटेम स्पीकर पत से इस तीफा दे दीने रहे ओके बाद 2 जुलाई से स्री रामेश्वार्ट सर्मा यपत्थ सम्हाल रहें तो यह बहुत बड़ी खबर ही कि अब कहो न कहो यह सीद कालिन सत्र यह मां संकट की बादल कोरोना वाइरस के चलते चाये हैं अब एक खीतिर जो है कहो न कहो जो नए विधायक आए हैं उनका सपत दिवावे के पूरा कारिक्रम है और ओहिन से जुड़ा कारिक्रम अध्यक्ष उपाध्यक्ष के चुनाओं है जो ने खातिर यह सत्र बेहत जरूरी है किन्तु अब यह पूरा फैसला सिर्वराज अध्यक्ष उपाध्यक्ष के चुनाओं संभावित प्रस्तावित हो इसका थेता आपनों बहुत ख्याल रखका और हर छोड़ बड़ी खबर की तिर बने रही मपी संदेश निउस 24 के साथ धन्यवाद